भागलपुर जिले से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां दिन दहाड़े दो लोगों की धारदार हथियार से गला काटकर मौत के घाट उतार दिया गया है। मौके से पुलिस आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि सुल्तानगंज मोतीचक गांव में एक साइको किलर ने दो लोगों को तलवार से काटकर मौत के घाट उतार दिए, कई लोगों को घायल भी कर दिया। भागलपुर सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के मोतीचक गांव में दिनदहाड़े एक साइको किलर ने दो लोगों को मौत के घाट उतारते हुए दो लोगों को घायल कर दिया। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि गांव के ही साइको किलर ने तेज धारदार हथियार से दो लोगों को काटकर मार डाला है, जिसका नाम मृतक श्याम राम मंडल उम्र साठ वर्ष, रवि कुमार उम्र आठ वर्ष है। दो लोग घायल हैं, जिसका नाम महेश्वर खातून महिला, दूसरा रामदेव यादव बताया जा रहा है। वहीं घटनास्थल पर स्थानीय पुलिस पहुंचने पर साइको किलर दीपक कुमार ने पुलिस पर पथराव भी किया, जिसमें पुलिस की गाड़ी जीप के शीशा टूट गया है। वहीं पुलिस ने साइको किलर दीपक कुमार को खदेड़ते हुए साइको किलर दीपक कुमार को मौके से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने घायल लोगों को रेफरल अस्पताल लाकर इलाज कराया जा रहा है। BT News Bihar के लिए भागलपुर से सुशील कुमार की रिपोर्ट।